नमस्कार दोस्तों, मैं विनय भंडारी। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, कुछ दिन से tcs में हमारी एक स्ट्रेटजी चल रही थी। उस स्ट्रेटजी में क्या हुआ, आज हमारी एक्सपायरी है तो एक्सपायरी में क्या हुआ है इसे पूरा समझ लीजिए। तो मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ लेके चलता हूँ तो आपको समझ में पूरा प्रॉपर आएगा। देखिए, ये मैं आगे आपको कंप्यूटर स्क्रीन में लेके, ये हमारा चैनल है YouTube channel hedging strategies by Vinay Bhandari. जो लोग नए हैं चैनल में, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो देखिए, ये स्ट्रेटजी हमने बनाई थी तीन हफ्ते पहले tcs में। ये वीडियोस आप जाके देखेंगे ये वाला तो आपको पूरा थोड़ा समझ में आएगा प्रॉपर तरीके से। ये वाला वीडियो सही है, ये वीडियो जाके देखेंगे आप पहले तो आपको समझ में आएगा कि हमने स्ट्रेटजी क्या बनाई थी तीन हफ्ते पहले। और उसके बाद स्ट्रेटजी हमारी गलत हो गई थी, हमारा ट्रेड गलत हो गया, तो उसके बाद फिर हमने एडजस्टमेंट क्या करा, तो उसके लिए आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा कि हमने क्या एडजस्टमेंट करा, सही है। और एडजस्टमेंट करने के बाद फिर एक एडजस्टमेंट और हमने करा है tcs की स्ट्रेटजी में, उसका रिजल्ट क्या आया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। ये देखिए, ये tcs का रिजल्ट है हमारा। हमें बहुत ज़्यादा profit नहीं मिल रहा है, लेकिन वन परसेंट के आसपास। तो जैसे कि आप जानते हैं, हमेशा तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट profit निकलेगा हर महीने, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो कोई कोई स्ट्रेटजी हमें कम भी profit देती है, कोई ज़्यादा भी देती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हम रिस्क में चले गए थे, लॉस हो रहा था हमारी स्ट्रेटजी में। लॉस होने के बावजूद भी हमने इसमें कुछ एडजस्टमेंट करे। एडजस्टमेंट करने के बाद हमने रेंज अपनी थोड़ी बड़ी करी, जो रेंज थी हमारी वो हमने यहाँ तक पहुँचा दी। अब एंड ऑफ the day हमें कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत बेनिफिट हो रहा है। देखो, अगर आप लॉस को बचा लेते हो ना तो भी आप बाजार से पैसा कमा लोगे। अगर आप लॉस को बचाना सीख गए कि भाई मेरी ट्रेड गलत हो गया है, क्या एडजस्टमेंट करूं, कैसे एडजस्टमेंट करूं, तो भी आप बाजार से पैसा कमाना सीख जाओगे। तो यहाँ पर हमने भी वही करा है कि हमारा ट्रेड गलत हो गया था, गलत होने के बाद भी हमने कुछ ना कुछ बेनिफिट यहाँ पर हमारी स्ट्रेटजी दे रही है tcs की। ओके, इसके अलावा tcs के अलावा एक स्ट्रेटजी आज हमने और बनाई है। क्या बनाई? kotakbank में। kotakbank में क्या स्ट्रेटजी बनाई वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब जैसा हमने देखा kotakbank अच्छा खासा फॉल आया, दस परसेंट का फॉल आया, आरबीआई ने रेस्ट्रिक्शंस लगाए kotakbank के ऊपर कुछ, तो kotakbank अच्छा खासा नीचे गिरा। तो हमने क्या स्ट्रेटजी बनाई ये मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ एक बार। देखिए हमने क्या करा और क्यों बनाया इसे, इसका पीछे लॉजिक आप समझिएगा कि ये स्ट्रेटजी हमने क्यों बनाई, इसे समझिएगा। पहले मैं आपको स्ट्रेटजी बता देता हूँ। आज हमारी एक्सपायरी है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल आज, तो मई की एक्सपायरी के लिए हमने स्ट्रेटजी बनाई। हमने क्या करा, सेवनटीन हंड्रेड ये वाला कॉल हमने सेल करा फोर्टी एट के प्रीमियम के पास में।
और 1750 ये वाला 1750 का कॉल हमने बाय करा 28 के पास में। सही है, एक हमने बेचा 48 में और एक हमने बाय करा कहाँ, 28 के पास में। मतलब अब हमें क्या लगता है इस स्ट्रेटजी गिरने के बाद ऐसा हो सकता है कि kotakbank कहीं पर कंसोलिडेट करे एक एरिया में, एक रेंज में, इसलिए हमने ऊपर की तरफ का 1700 का कॉल बेच के और उसे हैच करके 1750 का कॉल को बाय करके यहाँ पर बेनिफिट लेने की कोशिश करिए कि kotakbank अब नीचे गिरा है न्यूज़ के कारण, तो नीचे रुकेगा या नीचे और नीचे जा सकता है। तो यही व्यू लेके हमने स्ट्रेटजी बनाई है यहाँ पर। ये देखिए रिस्क कितना है इसमें, रिस्क 12,000 का और profit 8,000 का। profit हमारा कम है लेकिन रिस्क हमारा ज़्यादा है। लेकिन मार्जिन के पीछे देखते हैं तो अभी आज ही देख रहे हो तो 4% हमें मिल रहा है, मार्जिन के पीछे 4% मिल रहा है, लेकिन 4 नहीं, हम एक्सपेक्ट करेंगे कि हमें कोटक इसमें एक अच्छा डिसेंट सा रिटर्न जनरेट करके दे। ओके, तो कोटक में हमने ये व्यू लेके ट्रेड बनाया कि भाई नीचे गिरा है। इस, इसके अलावा देखिए एक स्ट्रेटजी हमने और बनाई, क्या बनाई, Bharatforge. Bharatforge में हमने क्या करा है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैं यहाँ bharatforge ले लेता हूँ। ये जो स्ट्रेटजीज हैं हम एजुकेशन के हिसाब से हमारे टेलीग्राम चैनल पर डालते हैं कि आपको सीखने को मिले, थोड़ा थोड़ा लर्निंग के लिए मिले। नेकेड काम करके, नेकेड ऑप्शन में काम करके पैसा बनने वाला नहीं है, ये बात ध्यान रखिए। हैच करते हैं, कुछ समझते हैं कि भाई कहाँ पर क्या हो सकता है, तो आप तभी आप बाजार से पैसा कमा सकते हैं, वरना आप देखते हो 90% लोग स्टॉक मार्केट में नुकसान ही करते हैं। तो यहाँ पर मई की हम एक्सपायरी में गए और ये हमने क्या ट्रेड बनाया है हमारा, हाँ देखिए 1300 ये वाला जो पुट है इसे मैंने सेल कराया 1300 के पुट को, और 1200 ये वाले पुट को मैंने बाय करा है। 1300 का पुट एट द मनी का पुट मैंने बेचा है और आउट ऑफ मनी का पुट मैंने क्या करा है, बाय करा है। इसमें मेरा व्यू क्या है bharatforge में, देखिए वॉल्यूम के साथ में आज इसने मूवमेंट लिया है। आप अगर चेक करोगे स्कैनर में आया है, हमारा जो स्कैनर है वहाँ पर ये आया है bharatforge, वॉल्यूम के साथ में आज इसने मूवमेंट लिया है। मैं आपको स्कैनर में भी एक बार दिखा देता हूँ। तो देखिए ये मैं लेके आ गया आपको हमारे स्कैनर में। यहाँ आप देखिए, यहाँ आपको क्लियर दिख रहा होगा, ये देखिए ये हमारा स्कैनर है। हमारे स्कैनर में bharatforge आया है, वॉल्यूम के साथ में मूवमेंट ले रहा है, अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ में चल रहा है और हमें इसने बाई का सिग्नल जनरेट करके दिया है। किसने, bharatforge ने। तो अब हम क्या करेंगे इसमें, ये स्ट्रेटजी बनाई हमने, ये हमारी स्ट्रेटजी है इसमें। अब इसमें क्या है, हमने क्या करा, थर्टीन हंड्रेड का पुट एट द मनी का पुट हमने बेचा है और उसका मार्जिन करने के लिए समझ सकते हो, मार्जिन कम करने के लिए या थोड़ा सेफ्टी के लिए हमने ट्वेल्व हंड्रेड का पुट बाय कर लिया। अब इसमें मैक्सिमम रिस्क हमारा कितना है, थर्टी टू थाउजेंड मैक्सिमम रिस्क है, मैक्सिमम profit सेवनटीन थाउजेंड। इतना profit हमें नहीं चाहिए सेवनटीन थाउजेंड। हमारा मार्जिन लग रहा है कितना, अस्सी हज़ार, एक लाख रुपए के आसपास पकड़ो कि वन लाख के आसपास मार्जिन लग रहा है। तो हमारी स्ट्रेटजी हमें तीन से पाँच परसेंट के आसपास दे देगी, तो हम एग्जिट ले लेंगे। हमें लगता है कि bharatforge अपसाइड का मूवमेंट ले सकता है और अगर जल्दी इसने अपसाइड का मूवमेंट ले लिया तो हम कुछ ना कुछ ऐसे एडजस्टमेंट करेंगे कि ये रिस्क जो है, इस रिस्क को हम मिनिमाइज कर लेंगे। क्या करेंगे, जो रिस्क दिख रहा है इस रिस्क को हम मिनिमाइज करेंगे और कुछ टाइम मिला तो और मिनिमाइज करेंगे। धीरे धीरे ये जो रिस्क है इस पूरा हम मिनिमाइज करने की कोशिश करेंगे और अपने ट्रेड को फुली profit में लाने की कोशिश करेंगे अगर हमें एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ी तो। फिलहाल अभी एक दो दिन तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। लगता है bharatforge अपसाइड का ही मूवमेंट बनाएगा, ऐसा हमें लगता है। ओके, तो ये जो वीडियोस हम बनाते हैं ये बात आपने ध्यान देनी है, केवल एजुकेशन के हिसाब से बनाते हैं कि आप समझिए, सीखिए कि भाई कैसे हेजिंग करते हैं, किस तरह से हेजिंग करते हैं। और आप अगर सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके सीख सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, हमसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं आप। हमारा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर हम स्ट्रेटजीज एजुकेशन के हिसाब से सिखाते हैं हमारे स्टूडेंट्स को, वहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं। ओके, धन्यवाद।